अगर आप gap year certificate के लिए परेशान हो रहे हैं तो ध्यान से सुनना है आप लोगोंगा अगर आप इस साल admission के लिए apply कर रहे हैं तो college आप लोगों से gap year certificate मांग सकता है अगर आपने एक साल का drop लिया था तो यह तभी valid होता है जब आप drop लेते हैं अगर आपने drop नहीं लिया आप इसी साल admission ले रहे हो तो gap year certificate की कोई जूरत नहीं होती अब मैं आपको समझातों gap year certificate होता क्या है जब आप एक साल का gap लेते हैं तो यहाँ पर एक साल के बाद जब आप admission लेने जा रहे हैं तो college को यह doubt रहता है कि कहीं already student किसी university में पढ़ तो नहीं रहा होगा एक टाइम पर दो डिगरी के अंदर इसने admission तो नहीं ले रखा तो यहाँ पर पूछते हैं आपसे एक साल का gap का reason की भई एक साल आपने क्या करा था क्या वज़ा थी आप कहा थी है आप क्या हो यह सारी चीज़े पूछी जाती है तो यहाँ पर gap year certificate में क्या होता है कि आप लगों के एक साल का gap रखा यह तभी required होता है जब college आपसे डिमांड करता है वैसे तो colleges आपसे एक simple application भी लिखके ले सकते हैं क्यार आप लिखके दे दो आपका जो reason है अगर होता है कई colleges ऐसे होते strict होते हैं कि आपको gap year certificate देना ही पड़ेगा तो आपको उस time पे नुट्री वाला pad पे बनवा के देना पड़ता है तो यह simple सा funda है आपको इसके लिए proper college guide कर देगा if they need it they will ask you बाकी ऐसा कोई problem वाली बात नहीं है gap year certificate इस सिर्फ उनी के लिए है जिन्होंने एक साल का अपना drop लिया